Hello and welcome back in Revolution in English. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस Revolution in English YouTube चैनल के अंदर. प्रिदियस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि parts of speech के अंदर कौन कौन से topic cover up होते हैं और मैंने आपसे ये भी कहा था कि उन सभी chapters के उपर हम फिर से study करेंगे और धेर सारे example के साथ उनको सभी को फिर से पढ़ेंगे तो आज मैं आपके सामने मौजूद हूँ parts of speech का सबसे पहला और the most important chapter लेके जिसका नाम है nouns जब कभी भी हम ये सुनते हैं कि nouns तब हमारे दिमाग में सबसे पहली बात ये clear हो जाती है कि nouns का मतलब होता है नाम पर nouns के अंदर भी बहुत सारे types चुपे हुए है जी हाँ nouns के अंदर भी बहुत सारे types चुपे हुए है और आज हम उन सबी types के बारे में यहाँ पर discussion करने वाले है nouns first example मैं आगर आप किसी जगा का या फिर किसी इंसान का नाम दूँगा तो आप उसको किसी category के अंदर रख दोगे पर क्या आपको यह पता है कि वो किस तरीके का नाम है वो abstract noun है या फिर वो concrete noun है या फिर वो collective noun है या आपको बिलकुल पता नहीं है board पे मैंने आपके सामने कुछ नाम लिखे हुए है उन सभी noun के individual अलग-अलग role है और वो अलग-अलग condition में अलग-अलग जगा पे apply होते हैं तो आज हम बिलकुल वक्त खराब नहीं करेंगे और सिधा चलते हैं आज के chapter की ओर सबसे पहला आता है concrete noun concrete noun यानि कि किसी भी नाम को, किसी भी चीज को, किसी भी इंसान के नाम को चीज-चीज को आप जू सकते हो या फिर आप उसको physically touch कर सकते हो या फिर आप उसको physically मैसूस कर सकते हो तो उन सभी noun को आप रखोगे particular एक list के अंदर जिसे कहता है concrete noun जी हाँ, concrete noun के अंदर याद रखने वाली सिर्फ एक चीज़ है, उसे कहता है कि जिस जिसको आप touch कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, उसको चू सकते हो, उन सबी नाम को, उन सबी नाम को हम concrete के अंदर रखते हैं. फर एक्जामपल, यहाँ पर मैंने कुछ एक्जामपल लिखे हुए है, एपल, बॉल, केशियर, ओफिस और कैबिन, यह सबी चीज़े, यह जगा का नाम है, यह किसी इंसान का नाम है, यह किसी चीज का नाम है, यह फ्रूट का नाम है, और यह किसी प्लेस का नाम है, इन सबी चीजों के पास में जा सकता हूँ, इंने टच कर सकता हूँ, इंने मैसुस कर सकता हूँ, तो इन सभी को कहता है तो उसका बिलकुल अपोसिट, उसका बिलकुल विपरित आता है अबस्टरेक्ट नाम. अबस्टरेक्ट नाम के अंदर क्या होता है? For an example, मैं किसी चीज के नाम को, किसी जगा को, किसी चीज को, मैं सिर्फ उसके नाम के जरीए जानता हूँ, पर मैं उनको ना टच कर सकता हूँ, ना मैं उनको मैसूस कर सकता हूँ, it is just a emotion, मैं उनको देख भी नहीं सकता, तो उन सभी को मैं रखूंगा, abstract noun की list के अंदर. For an example, उसके example है honesty, ability, hope, anger और sorrow. Honesty का मतलब होता है प्रमानिक्ता, ability का मतलब होता है कौशल, hope का मतलब होता है आशा, उमीद, anger का मतलब होता है गुस्सा, और sorrow का मतलब होता है दुख या सोक. मैं इन सभी चीज़ों को ना देख सकता हूँ, ना मैं इन सभी चीज़ों को छू सकता हूँ, तो इन सभी चीज़ों को मैं सिर्फ और सिर्फ महसूस कर सकता हूँ, तो इने हम रखेंगे abstract noun की list के अंदर. उसके बाद आता है common और proper noun, common noun का मतलब यही होता है कि वो common है, किसी जगा का, किसी building का, किसी hospital का, किसी इनसान का, किसी road का, किसी college का, किसी school का नाम, जो कि common है, पर अगर मैं उस चीज़ों का proper नाम लेकर बात करूँगा, तबी जाकर मैं उनको proper noun की list के अंदर रख सकता किसी जानवर के बारें बात करो, तो इनसानों के अंदर भी अलग-अलग age group के बहुत सा इनसान होते है, उसी तरह animals के अंदर भी अलग-अलग पानी में रहने वाले, जमीन पर चलने वाले और आस्मान में उड़ने वाले पंची भी उसके अंदर आते है, पर अगर मैं आस् मस्त जाती के बारें बात कर रहा हूं, सभी के बारें बात कर रहा हूं, तो मैं उनको लिखूंगा common noun के अंदर, for an example, यहाँ पर कुछ एग्जामपल है, जिसको हम देखते हैं, सबसे पहले आता है man, उसके बाद है company, hospital, day or school, अगर मैं किसी एक इनसान के बारें बात कर रहा हूं, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा man, मैं किसी company के बारें बात कर रहा हूं, पर मैं यहाँ पर किसी company का नाम लिए भीना, सिर्फ और सिर्फ सभी company के बारें बात कर रहा हूं, तो मैं लिखूंगा company, उसके बाद है, मैं hospital के बारें बात कर रहा हूं, city के अंदर जितने भी hospital है एक, दो, तीन, चार, पाच्छे या सेकड़ो hospital भी है तो मैं उनको लिखूंगा hospital और उनको लिखूंगा common noun के अंदर उसके बाद है day हपते में साथ दिन होते है तो मैं अगर साथों के साथों को नाम एक साथ में लिखूंगा तो मैं उनको लिखूंगा common noun के अंदर और उसके बाद में है school किसी भी school के बारे में बात कर सकते है primary school के बारे में बात कर सकते है higher secondary school के बारे में बात कर सकते है, English medium है या फिर गुजाती medium है, मैं यहाँ पर common या में general बात कर रहा हूँ पर उसके बिलकुल विपरित उसके बिलकुल अपोजिट अगर मैं किसी एक इनसान के बारें बात करता था तो उस इनसान का नाम अगर जगत तो मैं उसको लिखूंगा प्रॉपर नाउन के अंदर इनसान का नाम में तो मैं लिखूंगा जगत वो proper किसी एक इनसान के बारे में बात कर रहा हूँ उसके बाद एक company तो for example BMW, hospital, गांधी hospital, day, Friday और school तो बच्चपन यहाँ पर मैंने सारे के सारे किसी एक proper hospital proper school, proper दिन, proper जगा और proper नाम के बारे में बात की है यह सारे के सारे proper है और noticeable आने वाली बात यही है एक बार फिर से आपके notice में ला रहा हूँ कि common noun के जितने भी alphabets पहले वाले होते है वो capital होते नहीं है वो हमेशा small के अंदर लिखे जाते है वही पर proper noun के अंदर जितने भी पहले alphabets होते है वो सारे के सारे capital में लिखे जाते है आप उनको small में लिख सकते नहीं हो दुसरी बात common noun का plural हो सकता है यानि कि आप उनकी संख्या बढ़ा भी सकते हो ऐस लगा कर वही पर proper noun का कभी plural होता नहीं है वो हमेशा singular ही रहता है उसके बाद आता है countable noun countable और uncountable ये नाम सुनते ही आपके दिमाग में ये चीज़ क्लिर हो गई कि countable क्या होता है और uncountable क्या होता है फिर भी मैं आपको बताता हूँ countable वो चीज़े होती है जिनको आप गिन सकते हो और uncountable वो चीज़े होती है वो नाम होते है जिनको आप कभी गिन नहीं सकते जिन चीजों का आप गिन सकते हो एक, दो, दस, बारा, हजार उनको रोखोगे countable list के अंदर और जिन चीजों का आप नहीं गिन सकते उनका आप रोखोगे uncountable list के अंदर example के जरीय समझे की कोशिश करते है book, pen, table, tiger or student इन सभी चीजों को मैं गिन सकता हो पर उसी के बिलुगल विपरित अगर मैं uncountable के बारें बात करूँगा तो water, salt, love, air or advice इन सभी चीजों को मैं एक, दो, चार, पांच, छे गिन नहीं सकता तो for example मैंने आपको जैसे कहा कि countable के अंदर वही चीज़े आएंगी जिनको हम count कर सकते है और uncountable के अंदर वही चीज़े आएंगी जिसको हम count नहीं कर सकते है आखिर में दो है collective noun और है group of noun जी हाँ, collective और group अगर मैं आपसे ये कहूँ के मैंने किसी 5 या 10 लोगों को देखा चाए वो teachers थे वो engineers थे, वो soldiers थे वो students थे अगर मैं उनके proper नाम के बारे में नहीं जानता हूँ तो मैं ensure यही कहूँगा कि कोई group था 5 या 10 लोग खड़े थे पर मुझे उनका proper नाम क्या था exact नाम क्या था ये मुझे बिलकुल पता नहीं था तो ऐसे हालात में क्या होगा मैं उनको लिखूंगा group of group यानि एक से लगा कर 10-15 कितने भी लोग आप लिख सकते हो तो group of के अंदर मैं उन सभी के नाम लिख सकता हूँ for an example मैंने यहाँ पर लिखा है teachers, soldiers, teens, criminal और players अगर मैं 4-5 लोग teachers है जो school में पढ़ाते हैं अगर मैं उन सब के बारें बात करूँगा तो मैं उनको लिखूंगा teachers as करके मैं उनको plural कर सकता हूँ फिर उसके बाद आता है soldier यानि कि सेनानी अगर मैं उनको भी अगर दिखाना चाहूँ तो मैं उनको एक group था soldier का जो मैंने बाजार में देखा तो उनको भी मैं रखूंगा group के list के अंदर फिर उसके बाद में आता है keys यानि कि एक से ज़्यादा चाविया तो मैं उसको S लगा कर मैं उनको भी plural कर सकता हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं है कि एक से ज़्यादा चाविया होगी तो उसे क्या कहता है एक से ज़्यादा soldier होगे तो क्या कहेंगे एक से ज़्यादा teacher होगे तो उसे क्या कहेंगे उसी तरह आता है criminals और उसी तरीके सा आता है players तो players अगर एक से ज़्यादा 2, 4, 5 players है अगर मुझे उनके बारे में नहीं पता है कि उनको एक से ज़्यादा कितना कहा जाता है तो उसे कहेंगे players या कहेंगे criminals पर अगर मैं उन सभी चीज़ों को बिल्कुल opposite अगर मैं individual लिखना चाहूंगा तो teachers को हम कहेंगे staff अगर एक से ज़्यादा चार पांच या दस teachers है तो वो बन जाता है staff उसी तरह soldier यानि कि सनानियों का group बन के हो जाएगा army उसी तरीके से एक से ज़्यादा चाविया होंगी तो उन चावियों को हम इंग्लिश में कहेंगे bunch और criminals और एक से ज़्यादा है वो robbery कर रहे है या फिर वो कोई murder plan कर रहे है तो उसे हम कहेंगे gang और उसी तरीके से last में है players तो players को हम कहेंगे team अगर एक से ज़्यादा 5-6 या 10 players है तो players को plural players कर सकते है पर उसका proper word होता है एक team तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि nouns के कुछ types और nouns के हमने कुछ प्रकारों के बारे में जानने की कोशिश की उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके बहुत से doubt clear हो गए होगे अगर इसके बाद भी आपके दिमाग में कुछ questions है कुछ queries है या फिर कोई सवाल है तो आप हमारे comment box में अपने question और queries लेख सकते है I will be there आपकी सारे के सारे वहाँ पे questions के में solution आपको दे दूँगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो का आप share कीजिए इस वीडियो का आप like कीजिए और हो सके उतना इसको subscribe कीजिए और जितनी भी queries है उसको please comment box में लिखना ना बुले इस वी thank you